अगर आप हवा की ठंड़क को सांस में लें, तो ये आप में कैसे जाएगी? Neurological System से ये लगभग तुरंथ पहुँचती है. पर हमारे Neurological System के परे एक और सिस्टम है. एक बार अगर Neurological System के मधुरता और गहरी उतर जाए, तो यहाँ आनंद पूर्वक बैठना एक आम बात हो जाती है. क्यों? ज्यादतर लोग अपने जीवन में थोड़ी सी शान्ती या आनंद को जानने के लिए भी संगर्ष करते हैं. ज्यादतर लोग इसको अपने गुण के रूप में क्यों नहीं ला पाते? मुझे पता है तमाम फिलोसफी कही जा चुकी हैं. लेगिन आईए इसे तकनीकी रूप से देखें कि इतनी आसान चीज क्यों नहीं हो पा रही है? तो जीवन के सारे अनुभव, हमारे अंदर वो कैसे आ रहे हैं? अगर आप हवा के ठंडेपन को सांस में लें, तो वो आप तक कैसे पहुँचती है? आपको कैसे पता चलता है? अगर आप कोई ठंडी चीज चूते हैं, अगर आप कोई सुगंध पाते हैं, अगर आप कोई स्वादिष्ट चीज खाते या चकते हैं, या कोई सुन्दर चीज देखते हैं या कुछ अच्छी लगने वाली चीज सुनते हैं तो मुख्य रूप से पहले वो आपके सम्वोधी बोध को छूती है वहां से तुरंथी नूरोलोजिकल सिस्टम या स्नायू तंत्र उसे आपके दिमाग में ले जाता है और एक सुख़द अनुभव या अप्री अनुभव पैदा करता है ये सुख़द अनुभव या अप्री अनुभव पूरी तरह से बाहरी उत्तेजक के कारण नहीं होता आंशिक रूप से हाँ ये इस पर भी निर्भर करता है कि उस पल में आप कैसे हैं अगर आप हताश परिशानी की हालत में हैं और कोई सुखत संगीत बजाता है हरे हाया नहीं कोई बहुत अच्छा संगीत बजा रहा है यह आपको और ज्यादा गुस्सा दिलाता है तो हमें समझना चाहिए इसके दो पहलू है एक है उस उत्तेजक की प्रकृती दूसरा है कि आप अभी कैसे हैं यानि की ये पूरी तरह से उत्तेजक के उपर नहीं है कार्मिक तत्व की भूमिका भी है तो जब हर चीज सहयोग करती है और सुखा दनुभव होता है आप सूर्योदय को देखकर चिड़ने के बजाए हे भागवान एक और दिन आपको लगता है वाह बहुत सुंदर कितना अच्छा लग रहा है अब वो अच्छा है क्योंकि नियूरोलोजिकल उत्तेजक ये उत्तेजक जब ये इंद्रियों को छूता है वहाँ से स्नायु तंत्र के जर्ये या नियूरोलोजिकली वो लगभक तुरंट आगे जाता है और अपना काम करता है लेकिन आपके neurological system से आगे भी एक दूसरा system है जो प्राणमाय कोश है जो neurological system जितना ही विस्तृत है अगर उससे ज्यादा विस्तृत नहीं लेकिन ये आगे बढ़ता है मैं तो कहूंगा neurological system से सौगना धीमे या उससे भी ज्यादा धीमे अगर आप सुखाद अनुभव को कायम रखें तो neurological system के स्तर पर जो सुखाद अनुभव हो रहा है क्योंकि आप सूर्योदे देख रहे हैं और आपको अच्छा लग रहा है आम तोर पर वाह या कुछ और या कोई ज्यादा तर लोग सुखाद अनुभव को कायम नहीं रखते वो यहाँ वहाँ कूदते फिरते हैं अगर आप एक खास सुखाद अवस्था को सुखाद नियूरोलोजिकल स्थर पर कायम रखते हैं मैं इन दो चीजों को अंग्रेजी भाषा के शब्दावली में कमी के कारण अलग रखने की कोशिश कर रहा हूँ आप जो मान लीजे आपने सूर्योदय देखा और आपको एक पल के लिए शांदार महसूस हुआ वो पल सनायू तंत्र के स्थर पर सुखद या समवेदी स्थर पर सुखद है उसको अपनी जीवान उर्जा का हिस्सा बनाने के लिए आपको उस अनुभव को कायम रखना होगा आपको वहाँ पर टिके रह पाना होगा आपको वहीं बने रहना होगा क्योंकि वो कम से कम सौ गुना धीमा है किसी सटीक माप की कमी के कारण मैं कह रहा हूँ तो अगर आप किसी भी अनुभव को कायम रख पाते हैं चाहे वो स्वाध ही हो, स्वाध, गंध, द्रिश्य या सुनने का हो, अगर आप खुद के साथ ऐसा करें, तो स्नायू तंत्र वाली प्रसनता, अगर वो प्रानिक सिस्टम में गहरे बैठ जाती है, तब यहां आनंद में होकर बैठना एक सामानी चीज बन जाती है, अगर आप सम्वेदी अनुभवों को बनाए रखें, तो वो आपका गुण बन जाएगा, यह कोई चीज नहीं है कि आपको आनंद करना पड़ता है, पर्मानंद की प्रक्रियाएं कभी लिखी नहीं गई, यह चीज़ें बस किसी एक खास जीव की उपस्थिती में होती हैं, योगियों के पास ऐसे करने के कई तरीके हैं, सिस्टम में कुछ खास नाडियां, अगर आप उन्हें सक्रीव कर दें, तो आप पर्मानंदित हो जाएंगे, अगर यह मानवता उफन कर बहने लगे, तब दिव्यता आपको ढूंडते होए आएगी, प्ल में करने प्ल में cozy मानोंडते होए खास एकार से कर दो अपasında कर assיד में सक्रीदयार आपको काया ए अगरें को जांयन करूंडते हो राँ तर च दोनी में प्रेसाल में सक्रीचा करमेर में कर झाल झाल